Welcome everyone. Now we will study the subject dark room of DRT part first. Last lecture में हमने डार्क रूम में एक नया टॉपिक स्टार्ट किया था जिसका नाम था IMAGE QUALITY। IMAGE QUALITY के कुछ सब टॉपिक्स हम लास्ट लेक्चर में पढ़ चुके थे। आगे के कुछ सब टॉपिक्स हम आज इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
आगे के टॉपिक को डिस्कस करने से पहले मैं चाहता हूँ कि लास्ट लेक्चर के टॉपिक को एक बार शॉर्ट रिवाइज कर लिया जाए, ताकि आगे के टॉपिक को डिस्कस करने में हमें आसानी होगी। तो बेसिकली हमारा टॉपिक था IMAGE QUALITY। IMAGE QUALITY के बारे में हम पढ़ रहे थे। सबसे पहले अपन बात करते हैं कि हम IMAGE QUALITY से क्या समझते हैं। IMAGE QUALITY से हम ये समझते हैं कि आपकी रेडियोग्राफिक इमेज की क्वालिटी कैसी है और रेडियोग्राफिक इमेज की क्वालिटी किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। ऑब्वियस सी बात है कि हम हर चीज़ में क्या चाहते हैं, क्वालिटी की चाहते हैं। और यहाँ पे बात आती है रेडियोग्राफिक इमेज की। तो रेडियोग्राफिक इमेज में क्वालिटी इंपॉर्टेंट क्यों है, सबसे पहले यही बात करेंगे अपन। रेडियोग्राफिक इमेज में क्वालिटी इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि जो आप रेडियोग्राफिक इमेज ले रहे हो वो रेडियोग्राफिक इमेज बॉडी की पैथोलॉजिकल कंडीशन और डिजीज़ कंडीशन को सही तरीके से डायग्नोस कर सके। अगर उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो संभवतः वो अच्छे से आपको डायग्नोसिस नहीं कर पाएगी। इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में IMAGE QUALITY के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, because किसी भी डिजीज़ को डायग्नोस करना IMAGE QUALITY का बहुत बड़ा रोल होता है। जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने IMAGE QUALITY का इंट्रोडक्शन सबसे पहले पढ़ा था। इंट्रोडक्शन में हमने यह पढ़ा था कि IMAGE QUALITY film और स्क्रीन का एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो ऑब्जेक्ट के हर पॉइंट को रेडियोग्राफिक इमेज में रिप्रेजेंट कर सके। IMAGE QUALITY कई पैरामीटर से प्रभावित होती है, जैसे कि contrast, noise, sharpness and resolution. ये जो चार ऐसे फैक्टर या फिर पैरामीटर हैं जो IMAGE QUALITY को प्रभावित करते हैं। इनमें से हमने दो फैक्टर कल पढ़ लिए थे, यानी कि लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस कर लिए थे, और बाकी के जो दो बचते हैं वो हम आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं कॉन्ट्रास्ट की। कॉन्ट्रास्ट एक ऐसा फैक्टर है जो क्या डिस्क्राइब करता है, रेडियोग्राफ के अंदर कोई भी दो अलग-अलग एडजेसेंट एरियाज जिनकी डेंसिटीज़ में डिफरेंस है, उस डेंसिटी के डिफरेंस को कॉन्ट्रास्ट डिस्क्राइब करता है। कॉन्ट्रास्ट भी मेनली कई प्रकार का होता है, subject contrast, film contrast, fog and scatter contrast. ठीक है, सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट कॉन्ट्रास्ट की।
सब्जेक्ट कॉन्ट्रास्ट मतलब यहाँ पे कौन से सब्जेक्ट की बात होती है? पेशेंट की बॉडी की। That means कि आपकी जो रेडिएशन बीम है, एक्सरेज है, वो जैसे ही पेशेंट के अंदर एंटर करती हैं और फिर अलग-अलग बॉडी पार्ट से टकराने के बाद वो अलग-अलग इंटेंसिटीज़ के साथ बाहर निकलती हैं। ये जो अलग-अलग इंटेंसिटीज़ हैं एक्सरेज की, ये जब आपकी फिल्म पे गिरती हैं और जो इमेज बनाती हैं और जो कॉन्ट्रास्ट आपका उत्पन्न होता है, उस कॉन्ट्रास्ट को हम बोलते हैं सब्जेक्ट कॉन्ट्रास्ट। ठीक है, दूसरा हम बात करते हैं अपना कौन से कॉन्ट्रास्ट का, अब फिल्म कॉन्ट्रास्ट का।
फिल्म कॉन्ट्रास्ट के बारे में हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं पहले, शायद आपको फिर से समझाने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, बट फिर भी हम एक बार दोबारा से इसे डिस्कस कर लेते हैं। फिल्म कॉन्ट्रास्ट हमने को ये बताता है कि आपकी जो रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म है वो अलग-अलग एक्सपोजर से किस तरीके से रिस्पॉन्स करती है।
Film contrast depends on various factors such as film density, screen और non screen exposure and film processing. Screen और नॉन स्क्रीन से आप समझते हो कि इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के साथ अपन एक्सपोजर ले रहे हैं या फिर हम विदाउट इंटेंसिफाइंग स्क्रीन एक्सपोजर कर रहे हैं। फिल्म प्रोसेसिंग के ऊपर भी फिल्म का कॉन्ट्रास्ट डिपेंड करता है, फिल्म की डेंसिटी पे भी फिल्म का कॉन्ट्रास्ट डिपेंड करता है और कैरेक्टरिस्टिक कर्व पे फिल्म का कॉन्ट्रास्ट डिपेंड करता है। ये हम अच्छे से पीछे पढ़ चुके हैं। अब अपन बात करते हैं फॉग और स्कैटर की। फॉग और स्कैटर्ड रेडिएशन आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म पे अनवांटेड डेंसिटी मतलब अनवांटेड ब्लैकनिंग प्रोड्यूस करते हैं, जो क्या करता है, रेडियोग्राफिक कॉन्ट्रास्ट को डिक्रीज करता है, मतलब कॉन्ट्रास्ट को कम करता है। और कॉन्ट्रास्ट को कम करता है that means आपकी IMAGE QUALITY को भी वो क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है, कम कर रहा है और ख़राब कर रहा है। ठीक है, now we will discuss about the second factor, noise. Noise is also known as mottle. Noise को हम मोटल के नाम से भी जानते हैं, यानी कि फिल्म डेंसिटी के अंदर जो रैंडम फ्लैक्चुएशंस आते हैं उन्हीं को अपन नॉइज़ या फिर मोटल बोलते हैं। नॉइज़ क्या करता है, IMAGE QUALITY को डिक्रीज करता है। नॉइज़ भी कई प्रकार का होता है, screen mottle, film mottle and quantum mottle. सबसे पहले अगर हम बात करें स्क्रीन मोटल की, that means radiographic image में इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के कारण प्रोड्यूस होने वाला कोई भी नॉइज़ या फिर कोई भी मोटल क्या कहलाता है, स्क्रीन मोटल कहलाता है। और इसका मेन रीज़न क्या होता है, deformities in the intensifying screen, यानी कंस्ट्रक्शन के वक्त इंटेंसिफाइंग स्क्रीन में अगर कोई डिफेक्ट हो तो उसके कारण अगर कोई भी रेडियोग्राफिक फिल्म के अंदर नॉइज़ या फिर मोटल प्रोड्यूस हो रहा है तो वो क्या कहलाएगा, आपका स्क्रीन मोटल कहलाएगा। अब अपन बात करते हैं फिल्म मोटल की।
That means film यानी कि रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म के कारण प्रोड्यूस होने वाला कोई भी नॉइज़ या फिर कोई भी मोटल क्या कहलाता है, फिल्म मोटल कहलाता है। और इसका मेन रीज़न क्या होता है, ग्रेन स्ट्रक्चर, यानी इमल्शन लेयर के अंदर आप जो क्रिस्टल्स डालते हो उस क्रिस्टल्स की स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है कि आपकी फिल्म के अंदर नॉइज़ प्रोड्यूस कितना हो रहा है और कितना नहीं हो रहा है।
और ये फिल्म मोटल और फिल्म नॉइज़ IMAGE QUALITY को डिक्रीज़ करता है। अपन बात करते हैं थर्ड फैक्टर की, क्वांटम मोटल की। क्वांटम मोटल मेन और इम्पोर्टेंट मोटल या फिर इम्पोर्टेंट नॉइज़ है जो IMAGE QUALITY को डिक्रीज़ करता है। और इसका रीज़न क्या होता है? Discrete nature of the x ray beam, यानी एक्सरे बीम की जो फोटॉन्स है, जो रेडिएशन के फोटॉन्स है, उनका नेचर क्या होता है? डिस्क्रीट, यानी अलग-अलग। उनकी जो इंटेंसिटी होती है वो अलग-अलग होती है। और ये जो अलग-अलग इंटेंसिटी यही क्या करती है, फिल्म के अंदर रेडियोग्राफिक नॉइज़ प्रोड्यूस करती है, जिसे हम क्वांटम मोटल या फिर क्वांटम नॉइज़ के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये तो बात की हमने पीछे के कुछ टॉपिक्स की। अब हम आगे के टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आगे का टॉपिक अपना है शार्पनेस और ब्लर। अच्छा, आपको एक एग्जाम्पल से ये सब सारा समझाता हूँ। आज का मॉडर्न युग है, सभी स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अपने पिक्स क्लिक करते हैं, सेल्फीज क्लिक करते हैं और फिर आप क्या करते हो, उसको एडिट करते हो। जब आप पिक को एडिट करते हो तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आती हैं, contrast, brightness, sharpness, blurriness, structure, ये सारी चीज़ें ये आपकी क्या करती है, IMAGE QUALITY को इंक्रीज़ करती हैं और IMAGE QUALITY को ये प्रभावित करती हैं। सेम आपका किस में होता है, रेडियोग्राफिक इमेज में होता है या फिर रेडियोग्राफिक IMAGE QUALITY में होता है। और उन्हीं के जो फैक्टर्स हैं उनके बारे में अभी अपन डिस्कस कर रहे हैं कि वो फैक्टर्स कैसे इमेज की क्वालिटी को इंक्रीज़ करते हैं और वो फैक्टर्स कैसे IMAGE QUALITY को डिक्रीज़ करते हैं। दूसरी बात, वो फैक्टर किस रीजन से प्रोड्यूस होते हैं, किस पे वो डिपेंड करते हैं, कहाँ से वो आते हैं और उनका उपाय क्या है, यानी कि कैसे हम इमेज की क्वालिटी को इंक्रीज़ करेंगे। यही सारे के सारे जो फैक्टर्स हैं ये क्या कर रहे हैं, IMAGE QUALITY को प्रभावित कर रहे हैं। सेम जैसा कि आपकी इमेज और पिक जो कि आप एक नॉर्मल फ़ोन के अंदर एडिट करते हो वैसे ही। Now we will discuss about today's topic. आज का टॉपिक अपना आज का टॉपिक है sharpness, third factor which affects और इन्फ्लुएंस द IMAGE QUALITY। यानी ये तीसरा फैक्टर है जो क्या कर रहा है, इमेज की क्वालिटी को इफेक्ट कर रहा है। यहाँ पे सबसे पहले हमने एक चीज़ देखना, हेडिंग के अंदर लिखा है शार्पनेस, ब्रैकेट में लिखा है ब्लर। दोनों चीज़ें सेम नहीं है, एक दूसरे के क्या होती हैं, ऑपोजिट होती हैं। तो इस गलतफहमी को अपने दिमाग से निकाल देना कि शार्पनेस और ब्लर एक ही चीज़ होती है। शार्पनेस और ब्लर दोनों ऑपोजिट चीज़ है। ऑब्वियस सी बात है, अगर जहाँ पे शार्पनेस इंक्रीज होगा वहाँ पे ब्लरनेस डिक्रीज होगी, और जहाँ पे ब्लरनेस इंक्रीज होगी वहाँ पे आपकी शार्पनेस डिक्रीज होगी। ठीक है, It is the ability of the X-ray film and film screen combination to define an edge और बाउंड्री। That means sharpness आपको क्या डिफाइन करता है कि कोई भी एक्सरे फिल्म या फिर फिल्म और इंटेंसिफाइंग स्क्रीन का कॉम्बिनेशन इमेज की बाउंड्री या फिर इमेज का edge, boundary that means outer edge और एज का मतलब किनारा, यानी कि जो बाहरी किनारा है या फिर इमेज की जो बाउंड्री है उसको आपकी एक्सरे फिल्म किस तरीके से डिफाइन कर रही है, ये आपका कौन सा फैक्टर डिफाइन कर पाएगा, शार्पनेस। ठीक है, sharpness factor is opposite to the blur factor. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि शार्पनेस फैक्टर क्या होता है, ब्लर फैक्टर के ऑपोजिट होता है, तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखना। ठीक है, it may be classified as geometric motion and screen unsharpness. इसको हम तीन पार्ट्स में क्लासिफाइड करते हैं, geometric motion and screen unsharpness. जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने जो वर्ड यूज़ किया है वो क्या है, अनशार्पनेस। तो यहाँ पे आपका जो ये वर्ड है अनशार्पनेस, ये ब्लर के इक्वल है, ऑपोजिट नहीं है। ऑपोजिट वर्ड कौन सा था, शार्पनेस। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, इसमें कंफ्यूज मत होना। जहाँ पे अपन अनशार्पनेस यूज़ करेंगे उसका मतलब होता है ब्लर, और जहाँ पे अपन शार्पनेस यूज़ करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे वो क्या होगा, आपका ब्लर का ऑपोजिट होगा। ठीक है,
मेनली शार्पनेस और ब्लर वाले टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे कि आपकी जो रेडियोग्राफिक इमेज है वो किन किन कारणों से ब्लर हो सकती है और कौन से मेथड से हम ब्लरनेस को कम कर सकते हैं और शार्पनेस को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब हम सबसे पहले बात करते हैं ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस।
जैसा कि आपको याद हो, प्रोडक्शन ऑफ एक्सरेज के अंदर हमने एक टॉपिक पढ़ा था फोकल स्पॉट साइज, और फोकल स्पॉट साइज के अंदर हमने पढ़ा था पेनम्ब्रा। पेनम्ब्रा क्या कर रहा था, IMAGE QUALITY को डिक्रीज कर रहा था। तो अपन अपन यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे कि पेनम्ब्रा किस तरीके से IMAGE QUALITY को डिक्रीज करता है। पेनम्ब्रा ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस की सहायता से IMAGE QUALITY को डिक्रीज करता है। The geometric unsharpness arises from the focal spot size. That means geometric unsharpness या फिर ज्योमेट्रिक ब्लरनेस कहाँ से आती है, फोकल स्पॉट साइज से आती है, फोकल स्पॉट साइज के कारण आती है। ठीक है, the X-rays coming slightly different location in the focal spot produces blurred margin at the edge of the object. This is called penumbra, which gives geometric unsharpness. That means कि आपकी जो फोकल स्पॉट है उसकी अलग-अलग लोकेशन से जो एक्सरेज आ रही है वो एक्सरेज क्या करती हैं, ऑब्जेक्ट के एज मतलब किनारों पे ब्लर्ड मार्जिन प्रोड्यूस करती हैं, और ये ब्लर्ड मार्जिन क्या कहलाती हैं, आपकी पेनम्ब्रा कहलाता है। और ये पेनम्ब्रा क्या करता है, ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस को बढ़ावा देता है।
This increase with magnification and focal spot size. जैसा कि आपको याद हो, फोकल स्पॉट साइज में भी हमने ये बात पढ़ी थी कि फोकल स्पॉट साइज को डिक्रीज़ करने से इमेज की क्वालिटी इंक्रीज़ होती है, यानी कि अच्छी होती है। और यहाँ पे क्या लिखा है अपन ने कि geometric unsharpness increase with the increase in focal spot size, यानी कि जैसे जैसे आपका फोकल स्पॉट साइज बढ़ेगा वैसे वैसे ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस बढ़ेगी, और जैसे जैसे ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस बढ़ेगा इमेज की क्वालिटी डिक्रीज होगी। मतलब इमेज की क्वालिटी को इंक्रीज करने के लिए आपको फोकल स्पॉट साइज को क्या करना होगा, डिक्रीज करना होगा। और जैसा कि हम बात कर सकते हैं मैग्नीफिकेशन के साथ भी आपकी क्या होती है, ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस इंक्रीज होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि मैग्नीफिकेशन होता क्या है। मैग्नीफिकेशन किसी भी इमेज को जूम करना क्या कहलाता है, मैग्नीफिकेशन कहलाता है। और ये चीज़ें तो आप नॉर्मल अपने प्रैक्टिकली भी डेली रूटीन के अंदर एक्सपीरियंस करते हो कि जब भी आप कोई भी पिक को जूम करते हो तो उसके ब्लरनेस क्या होता है, इंक्रीज होता है, मतलब अनशार्पनेस उसका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और यही हमने लास्ट लाइन के अंदर लिखा है कि this will increase with magnification and focal spot size, मतलब ज्योमेट्रिक अनशार्पनेस आपका मैग्नीफिकेशन के साथ भी बढ़ेगा और फोकल स्पॉट साइज के साथ भी बढ़ेगा। That means image quality को रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए और अच्छी रखने के लिए अपने को मैग्नीफिकेशन भी कम रखना होगा और स्पॉट साइज भी अपने को क्या रखनी होगी, कम रखनी होगी।
Now we will discuss about the second factor, motion unsharpness. मतलब से समझ रहे हैं यहाँ पे कि मोशन का मतलब क्या होता है, मूवमेंट। जैसा कि आपको पता है डेली आप रूटीन के अंदर यूज़ कर रहे हो ये चीज़ें कि जब आप कोई भी पिक क्लिक करते हो तो उस वक्त अगर क्या हो जाए, मूवमेंट हो जाए, चाहे वो आपकी डिवाइस के अंदर हो या फिर आपके ऑब्जेक्ट या मतलब सब्जेक्ट के अंदर हो, ठीक है, दोनों में अगर कहीं भी मूवमेंट हो जाता है तो आपकी इमेज या फिर आपकी पिक कैसे आती है, ब्लर आती है, मतलब उसके अंदर अनशार्पनेस इंक्रीज हो गया। अपन भी यहीं पे यही बात करेंगे। यहाँ पे भी अपने पास क्या होती है, एक डिवाइस होती है जिसके थ्रू हम अपन रेडियोग्राफिक इमेज को कैप्चर कर रहे हैं, जिसको अपन एक्सरे ट्यूब बोलते हैं। और दूसरा अपने पास क्या होता है यहाँ पे, पेशेंट की बॉडी। तो
ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे भी दोनों जगह मूवमेंट हो सकता है, या तो एक्सरे ट्यूब में मूवमेंट हो सकता है या फिर पेशेंट की बॉडी में मूवमेंट हो सकता है, और जिसके कारण आपकी इमेज के अंदर अनशार्पनेस बढ़ सकती है, यानी कि ब्लरनेस बढ़ सकती है। और इसी ब्लरनेस को हम क्या बोलते हैं, मोशन अनशार्पनेस बोलते हैं। Patient motion introduces unsharpness blur into a radiograph. That means कि रेडियोग्राफ के अंदर आपका पेशेंट का मोशन ही क्या करता है, अनशार्पनेस इंट्रोड्यूस करवाता है, यानी अनशार्पनेस को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। This can be minimised by increasing M E to reduce the exposure time.
तो अब अपने को यह तो पता चल गया कि मोशन अनशार्पनेस कैसे प्रोड्यूस होती है। अब अपन बात करते हैं कि इसे कम कैसे किया जाए। This can be minimized by increasing M A to reduce the exposure time. Exposure time को कम करके, जैसे ही हम एक्सपोजर टाइम कम करेंगे पेशेंट के मूवमेंट होने के चांसेस क्या हो जाएंगे, वहाँ पे कम हो जाएंगे। और पेशेंट के अगर मूवमेंट करने के चांस कम होते हैं, इसका मतलब वहाँ पे इमेज के ब्लर होने के चांसेस भी कम हो रहे हैं। बट जैसे ही आप क्या करोगे, एक्सपोजर टाइम को कम करोगे, तो आपकी जो एक्सपोजर रेट है या फिर टोटल जो नेट एक्सपोजर है वो भी वहाँ पे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जबकि IMAGE QUALITY को अच्छा रखने के लिए अपन क्या चाहते हैं कि आपको एक्सपोजर प्रॉपर मिले, तो वहाँ पे प्रॉपर एक्सपोजर देने के लिए हम क्या करेंगे, मशीन के एम ए यानी मिली एम्पेयर को इंक्रीज़ कर देंगे। ज़्यादातर ये चीज़ें किस में की जाती हैं, जब हम किसी भी इन्फेंट या फिर किसी भी चाइल्ड का क्या कर रहे होते हैं, एक्सरे कर रहे होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है चाइल्ड के अंदर क्या होता है, मूवमेंट करने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उस वक्त हम क्या करते हैं, एम ए को बढ़ा देते हैं और एक्सपोजर टाइम को कम कर देते हैं ताकि इमेज आपकी ब्लर ना हो। Faster screen also reduces motion unsharpness. That means intensifying screen का भी यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जैसे कि अगर आपकी इंटेंसिफाइंग स्क्रीन स्लो है तो वो क्या करेगी, एक्सरे फोटोन को लाइट फोटोन कन्वर्ट कन्वर्ट करने में टाइम लेगी, और इसी टाइम के दौरान अगर आपका पेशेंट मूव कर जाता है तो वहाँ पे इमेज के ब्लर होने के चांसेस होंगे। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो फास्टर इंटेंसिफाइंग स्क्रीन है, यानी कि जो एक्सरे फोटोन को लाइट फोटोन में कन्वर्ट करने में कम समय लेती हैं, उसके अंदर क्या होगा, इमेज के ब्लर होने के चांसेस कम होंगे, because वहाँ पे पेशेंट को मूव करने के लिए टाइम बहुत कम मिलेगा। ठीक है। और जैसा कि आपने चेस्ट रेडियोग्राफी में भी पढ़ा है कि जब अपन चेस्ट के कोई भी एक्सरेज करते हैं तो वहाँ पे क्या करते हैं, पेशेंट को ब्रीथ होल्ड करने के लिए बोलते हैं ताकि रिब्स का मूवमेंट ना हो सके और आपकी इमेज ब्लर ना हो सके। That means image की क्वालिटी को इंक्रीज़ करने के लिए हम पेशेंट से ब्रीथ होल्ड करवाते हैं। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है कि IMAGE QUALITY को इंक्रीज़ करने के लिए या फिर IMAGE QUALITY के अंदर ब्लरनेस ना हो, इसके लिए अपने को पेशेंट के मूवमेंट को कम से कम करना होगा। Now we will discuss about the third factor which affects the unsharpness और blur, which is known as screen unsharpness. यानी कि अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे कि इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के कारण आपकी रेडियोग्राफिक इमेज में ब्लर कैसे आ सकता है या फिर अनशार्पनेस कैसे आ सकती है और इसको कैसे कम किया जा सकता है। Screen unsharpness caused by the light diffusion in the intensifying screen. That means intensifying screen के अंदर लाइट का डिफ्यूजन होने के कारण जो अनशार्पनेस प्रोड्यूस होती है या फिर ब्लरनेस प्रोड्यूस होती है उसे हम स्क्रीन अनशार्पनेस बोलते हैं। अब अपन सबसे पहले बात करते हैं लाइट का डिफ्यूजन। लाइट का डिफ्यूजन मतलब लाइट का फैलना कहलाता है। That means जब आपके एक्सरे फोटोन लाइट फोटोन्स में कन्वर्ट होते हैं, अगर उस वक्त इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के अंदर लाइट का डिफ्यूज़न ज़्यादा हो जाता है तो वो क्या करेगा, इमेज के अंदर ब्लरनेस प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि इसको कम कैसे किया जाता है या फिर इसका मेन रीज़न क्या है कि जिसके कारण लाइट का डिफ्यूजन ज़्यादा हो सकता है। Thick screens have greater light diffusion whereas thin screen have lesser. That means अपने को ये साफ पता चल रहा है कि जो मोटी स्क्रीन्स होती हैं यानी जो मोटी इंटेंसिफाइंग स्क्रीन होती है उनके अंदर लाइट डिफ्यूज़न ज़्यादा पाया जाता है, जबकि पतली इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के अंदर लाइट डिफ्यूजन कम पाया जाता है। सो ऑब्वियस सी बात है, IMAGE QUALITY को इंक्रीज़ करने के लिए और ब्लरनेस को डिक्रीज़ करने के लिए हम कौन सी स्क्रीन यूज़ करेंगे, थिन स्क्रीन्स यूज़ करना प्रेफर करेंगे। The screen unsharpness increase with separation of the film from screen. That means screen unsharpness और ब्लरनेस का इंक्रीज होने का एक और रीज़न भी है, वो क्या है कि जब आपकी इंटेंसिफाइंग स्क्रीन और फिल्म का कांटेक्ट अच्छा ना हो, यानी कि वो अगर क्या हो सके एक दूसरे से सेपरेट हो गई हैं, तो वहाँ पे भी क्या होगा, इमेज के अंदर ब्लर होने के चांसेस होंगे। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे भी अगर अपन बात करें कि इसको कम कैसे किया जाता है, तो फिल्म और इंटेंसिफाइंग स्क्रीन दोनों के कांटेक्ट को अगर अपन अच्छा बना के रखते हैं तो वहाँ पे इमेज के ब्लर होने के चांसेस बहुत ही कम होंगे और आपको एक इमेज की अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड होगी। ठीक है, now we will discuss about the fourth and last factor which affects the image quality and which is known as resolution. Resolution के बारे में तो हम अच्छे से जानते हैं because ये एक ऐसा वर्ड है जो आज के वक्त डेली रूटीन में बहुत ज़्यादा काम में लिया जाता है। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, जिस भी इमेज का रेजोल्यूशन आपका क्या होगा, हाई होगा, उसकी IMAGE QUALITY आपको अच्छी मिलेगी। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे कि रेजोल्यूशन को अपन पर्टिकुलर कैसे डिफाइन करेंगे, इसकी डेफिनेशन क्या होगी। ठीक है, It is a measure of radiograph's ability to differentiate between different structures that are close together. That means resolution क्या डिफाइन करता है, यानी कि कोई भी दो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स जो क्या हो, पास-पास में हो, हम उन स्ट्रक्चर्स को कैसे डिफ्रेंशिएट करें। ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों ने प्रैक्टिकली भी देखा है कि जिस इमेज का रेजोल्यूशन हाई होता है वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, जो कोई भी दो स्ट्रक्चर्स है उनको अच्छे से या फिर आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। बट जहाँ पे आपका इमेज का रेजोल्यूशन कम होता है वहाँ पे आपको क्या मिलेगा कि कोई भी दो अलग-अलग स्ट्रक्चर एक दूसरे के अंदर मिलती हुई दिखाई देंगी, यानी कि उन दोनों की जो बाउंड्री है वो आप फिक्स नहीं कर पाते हो। सेम चीज़ यहाँ पे होती है कि यहाँ पे कोई भी अलग-अलग दो स्ट्रक्चर जिनको आप अच्छे से डिफ्रेंशिएट करते हो, यही आपको क्या बताता है, रेजोल्यूशन बताता है। It tells about the film screen combination ability and how much detail that can provide. यानी कि ये अपने को क्या बताता है, यानी कि फिल्म और स्क्रीन का ऐसा कॉम्बिनेशन जो क्या कर सके, ऑब्जेक्ट की हर डिटेल को क्लियरली विजिबल करा सके। ठीक है। It is usually measured in lines pair per millimetre, यानी कि रेजोल्यूशन को हम किसमें नापते हैं, लाइंस के पेयर पर मिलीमीटर।
तो अभी हमने उन फैक्टर्स की बात की है जो IMAGE QUALITY को इंक्रीज़ करते हैं और डिक्रीज़ करते हैं। वैसे तो ये फैक्टर्स या फिर इनके नाम अगर अपन सुने तो नॉर्मल है, प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर डेली काम में आते हैं, बट इनको डिफाइन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, जो कि हम कर चुके हैं अभी। ठीक है,
अच्छे से हमने इनको डिफाइन कर लिया है। तो ऑब्वियस सी बात है कि
IMAGE QUALITY के जो चार फैक्टर्स थे वो हमारे यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। आगे जो IMAGE QUALITY का टॉपिक रहा है वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है, थैंक यू।